नमस्ते, मैं Manisha Kukreja स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल The Autring में। दया बहन तारक मेहता शो का हम सबका चहीता किरदार अब शो में वापस आ रहा है। जी हाँ, दया बहन की शो में हो रही है वापसी। आइए जानते हैं इस खबर से जुड़ी कुछ बातें। टीवी के मशहूर कॉमेडी शो तारक मेहता का उल्टा चश्मा एक दशक से ज़्यादा समय से दर्शकों का मनोरंजन कर रहा है। यह शो अक्सर टीआरपी की लिस्ट में टॉप फाइव में बरकरार रहता है, लेकिन फैंस लंबे समय से शो में दया बहन की वापसी का इंतज़ार कर रहे हैं। अब आखिरकार मेकर्स ने दया बहन की वापसी का प्लान बना लिया है। इस हालांकि इस बार दया बहन का किरदार दिशा वकानी नहीं निभा रही, बल्कि मेकर्स ने एक नई एक्ट्रेस चुन ली है। उनका नाम है राखी विजान। 90 के दशक में हम पाँच में राखी ने स्वीटी माथुर का किरदार निभाया था। हाल ही में निर्माता आसित कुमार मोदी ने मीडिया में सूचित किया कि प्रसिद्ध चरित्र कहानी में वापस आ जाएगा, लेकिन वह दया बहन की भूमिका निभाने वाली दिशा वकानी की वापसी की पुष्टि नहीं कर सकते हैं। शो के दर्शक अपनी फेवरेट दिशा वकानी को मिस कर रहे हैं। अभिनेत्री हमेशा सबसे यादगार रहेगी। उनके सिग्नेचर हे माँ माता जी से लेकर टप्पू के पापा तक फैंस उनके किरदार के बारे में सब कुछ मिस करते हैं। दिशा वकानी ने 2017 में मैटरनिटी ब्रेक लिया था, उसके बाद से वो शो में वापस ही नहीं आए। एक सूत्र का कहना है कि राखी विजान को दया बहन की भूमिका निभाने के लिए संपर्क किया गया है। राखी सबसे प्रतिभाशाली अभिनेत्रियों में से एक है। उनका कॉमिक टाइमिंग भी अच्छा है। हम उम्मीद करते हैं कि जल्दी से जल्दी तारक मेहता शो में दया बहन की वापसी हो। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी और अधिक जानकारी के लिए बने रहे हमारे चैनल The Autring में। धन्यवाद।